राइस पुलर हनुमान सिक्का से जुड़े दावे और किस्से अक्सर लोगों के बीच सुनने को मिलते हैं। इसके बारे में यह माना जाता है कि यह सिक्का चावल या धातुओं को अपनी ओर खींच सकता है और इसमें चमत्कारी शक्तियां होती हैं। हालांकि विज्ञान और प्रामाणिक शोध के अनुसार ऐसा कोई सिक्का या धातु नहीं होती जो वास्तव में चावल को खींच सके। इस सिक्के के बारे में कई तरह की अफवाहें और कहानियां प्रचलित हैं। लोग इसे प्राचीन काल से जुड़ा या तांत्रिक शक्तियों वाला सिक्का मानते हैं। कुछ लोग दावा करते हैं कि यह सिक्का मुगल या ब्रिटिश काल का है। ऐसा कहा जाता है कि इस सिक्के का उपयोग तांत्रिक अनुष्ठानों में किया जाता था और इसे रखने वाले व्यक्ति को समृद्धि व सफलता मिलती है। कई लोग मानते हैं कि ऐसे सिक्के की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत करोड़ों रुपये तक हो सकती है, लेकिन यह पूरी तरह से धोखाधड़ी का मामला होता है। ऐसे सिक्कों का वैज्ञानिक प्रमाण नहीं है। लोग राइस पुलर सिक्के को बेचने और खरीदने के नाम पर धोखाधड़ी करते हैं। वे नकली कहानियां गढ़ते हैं और लोगों को करोड़ों रुपये में बेचने का लालच देते हैं। कोई भी आधिकारिक बाजार या प्रामाणिक संस्था इस तरह के सिक्के की पुष्टि नहीं करती है। यदि कोई व्यक्ति आपसे राइस पुलर हनुमान सिक्के के नाम पर लेन देन की बात करता है तो यह संभवतः एक धोखाधड़ी का प्रयास है। इस तरह के मामले कई बार पुलिस और साइबर क्राइम विभाग में दर्ज किए गए हैं। राइस पुलर हनुमान सिक्का एक अफवाह और अंधविश्वास का हिस्सा है। इसकी कोई प्रामाणिकता नहीं है और इससे जुड़े लेन देन से बचना ही समझदारी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।